यो Akashvani Jammu है, सरवर चौधरी ते खबर सुनो। पहले खास खबर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने क्यों है जे जम्मू व कश्मीर का लोकां ने फैसला कुन तौर पर अलीदगी पसंदी ते दहशतगर्दी ते मुंह मोड़ लियो है ते बजाय इसके उन लोकां ने अपना वोट की ताकत के जरिए जमहूरियत ना मजबूत बनाने में तवज्जो दी है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने क्यों कि जम्मू कश्मीर कम अज कम एक लख करोड़ रुपया की सरमायाकारी वास्ते तैयार है, जिस संग पांच लख रोजगार का मौका फराहम कराया जाएगा। कौम आज सरदार वल्लभ भाई पटेल का योम पैदाइश का मौका पर कौमी यकजहती ध्याड़ो मना रही है। ते वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अज आपसी इत्तेहाद का जज्बा पर जोर दितो ते मुल्क का लोकां ना तकसीम करने वाली ताकतां के खिलाफ खबरदार कियो, जिनको मकसद मुल्क की सालमियत ना तोड़नो है। खबरां की तफसील नाल पहले सफीर परवाज।
वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि जम्मू कश्मीर का लोगों ने फैसला कुन तौर पर अलहदगी पसंदी ते दहशतगर्दी ते मुंह मोड़ लियो है। बजाय इसके उन लोगों ने अपना वोट की ताकत के जरिए जमहूरियत ना मजबूत बनाने में तवज्जो दी है। वजीर आजम ने इस गल पर भी जोर दितो जे जम्मू कश्मीर में पचहत्तर साल कबल भारत की आज़ादी के बाद पुरअमन तौर पर इंतखाबात होया है। राष्ट्रीय एकता दिवस का मौका पर कौम संग खिताब करता वजीर आजम ने कहा कि यो वेलो काबिल फख्र है कि जम्मू कश्मीर में पहली बार वजीर आला ने भारतीय आइन के तहत हलफ चायो है। यकजहती त्याड़ा का मौका पर खिताब करता वजीर आजम ने कहा कि जम्मू कश्मीर का लोगों ने आइन ते जमहूरियत ना कामयाबी दिलवाई है। इस सिलसिला में वजीर आजम ने जम्मू कश्मीर का वोटरां का जज्बा को एहतराम करता कहो कि राष्ट्रीय एकता दिवस का मौका पर हूँ जम्मू कश्मीर का लोगों ने सलाम पेश करूँ जिन्होंने जमहूरियत ते आइन ना तकवीयत दी है। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दा ने भी इस गल की खबर है कि अगर उन्होंने हमलो कियो तो उन्होंने बख्शो नहीं जाएगो। जम्मू कश्मीर यूटी का योम तासीस मनाने का सिलसिला में एस के आई सी सी श्रीनगर में मुनक्कद प्रोग्राम में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने खिताब किया। अपना खिताब में उन्होंने लाल चौक ते पुलवामा में तरक्याती कमां को जिक्र कियो और कहो जो जम्मू कश्मीर कम अज कम एक लाख करोड़ रुपया की सरमायाकारी वास्ते तैयार है, जिस संग पांच लाख लोगों वास्ते रोजगार का मौका फराहम कराया जाएगा। इस मौका पर उन्होंने जम्मू कश्मीर में अमन ते कानून बरकरार रखने में पुलिस ते दीगर कारकर्दगी की सराहना की और जम्मू कश्मीर का रोशन मुस्तकबिल बनाने वास्ते उन्होंने यकजहती बरकरार रखन ते रल मिल गए कम करने पर भी जोर दितो। याद रहे जी जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा की बहाली बारे बोलता उन्होंने कहा जी वजीर आजम नरेंद्र मोदी ते वजीर दाखिला ने पहला ही वादो किया हुआ है जे रियासती दर्जो मुनासिब वक्त पर बहाल किया जाएगो। मजकूरा प्रोग्राम के अलावा एल जी मौसूफ ने राजभवन श्रीनगर में अफसराना राष्ट्रीय एकता दिवस ऐत भी करायो। याद रहे जे सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उनका जन्म त्याड़ा पर खराज अकीदत पेश करता अवाम ने ताकीद की जे वे सरदार पटेल को नजरियो अख्तियार कर गए अपना आप ना विकसित भारत बनाने की खातर वक्फ करें। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर भी पोस्ट कर गए सरदार पटेल ने खराज अकीदत पेश की।
जम्मू खित्ता का अखनूर में फौज ते दहशतगर्दा माबेन होया टाकरा में हिलाक होया त्रै दहशतगर्द ममनुआ दहशतगर्दाना तंजीम जैश मोहम्मद संग मुंसलिक था। ये दहशतगर्द हाल ही में पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर ते दरअंदाज होया था। आकाशवाणी का नुमाइंदा के मुताबिक ये दहशतगर्द अखनूर आलो रस्तो अख्तियार कर गए इलाका में कोई बड़ो हादसो करने की ताड़ में था। इतलात के मुताबिक ये दहशतगर्द बट्टल इलाका ते अखनूर में दाखिल होया और उनका कब्जा ते एक वायरलेस सेट भी बरामद होयो, जिसते पतो चले जे ये ममनुआ दहशतगर्द तंजीम जैश मोहम्मद संग वाबस्ता था। दसवीं इन्फेंट्री डिवीजन का जीओसी मेजर जनरल समीर श्रीवास्तव ने दस्यो जे मजकूरा दहशतगर्द एक छोटो ग्रुप अख्तियार कर गए कोई बड़ो हादसो करने की ताड़ में था। वाज़ेह रहे जे इन दहशतगर्दा ने सोमवार ना फौजी कार्रवाई पर गोली चलाई थी, जिसका जवाब में फौज ते एनएसजी का कमांडो का जवाना ने वेला पर कार्रवाई कर गए उन्ना हलाक कर दितो। Air marshal Pankaj Mohan Sinha, air officer commanding in chief ते मगरबी एयर कमान ते एयरफोर्स स्टेशन थॉइस ते एयरफोर्स स्टेशन लेह को दौरो कर गए दिवाली का मौका पर फजाइया का जांबाजा संग वक्त गुजारे। उन्होंने उनका बेबाक जज्बा ते हौसला की सराहना की ते तमाम एहलकारां ते उनका कुंबा ना त्यौहार की मुबारकबाद दी। इस मौका पर उन्होंने एयरफोर्स स्टेशन थॉइस में जदीद तरीन एयर ट्रैफिक सर्विस कॉम्प्लेक्स को इफ्तिताह भी कियो, जिसकी वजह से ऑपरेशनल तैयारियां ना बढ़ाने में भी मदद लभेगी। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने अज तवांग में सरदार वल्लभ भाई पटेल का मुजस्समा ते मेजर रिलेंगो बॉब कैथिंग अजायब घर को अमली तौर पर इफ्तिताह कियो और इस मौका पर इजहार कियो जे भारत ते चीन असल कब्जा लकीर का मामलात पर सफारती ते फौजी सतह पर गलबात कर रहे हैं तां जे ये रंजिश खत्म की जा सके। उन्होंने कहा जे तवांग में मौजूद सरदार वल्लभ भाई पटेल को मुजस्समो अवाम में यकजहती की सोच ते जज्बा ना मजीद निखारेगो। उन्होंने कहा जे मुल्क में जामिया ते मजमूई तरक्की तद ही मुमकिन है जद मुल्क को शमाल मशरकी हिस्सो तरक्की करेगो और सरकार इस खित्ता ना कुदरती तरक्की के नाल नाल सकाफती ते माशी तौर पर भी तरक्की याफ्ता बनावेगी। फौज को जिक्र करता कि जी फौज हिफाजत के नाल नाल दीगर बेहतरियां में भी अवाम संग हथ बटा रही है। वजीर मौसूफ ने मजकूरा मुजस्समा ते अजायब घर को इफ्तिताह चार कोर हेडक्वार्टर तीसपुर आसाम तई बराह रास्त कियो। मौसम खराब होने की वजह संग वे तवांग नहीं पहुंच सकिया। इस मौका पर governor retired lieutenant general K T Parnaik, वजीर आला पेमा खांडू, मरकजी वजीर किरण रिजिजू, मणिपुर का वजीर आला एन बीरेन सिंह के अलावा मेजर बाब का कुंबा का अफराद भी मौजूद था। असल कब्जा लकीर पर तैनात भारतीय फौज ते चीनी फौज का जवाना ने दिवाली की खुशी में मिठाइयां को तबादलो कियो। फौजी जराए ने दस्यो जे या रवायती रस्म मशरकी लद्दाख का डेमचोक दे डेपसांग ते दुआ मुल्कां का फौज का पीछे हटन दे बाद अदा की गई और दस्या गयो है जे फौज ते असल कब्जा लकीर पर भी कई जगह मिठाइयां को तबादलो कियो। ते फौजी जराए ने इजहार कियो जे मज़कूरा मकामात ने दुआ मुल्कों की फौज मुकम्मल तौर पर पीछे हट गई हैं और मकामी कमान की सतह पर गलबात अजू जारी है। ये खबर आकाशवाणी जम्मू ते नशर की जा रही है। खबरां का बाकी हिस्सा सन सरवर।
अज कौमी यकजहती ध्याड़ो है। हर साल इकत्ती अक्तूबर ना मुल्क भर में सरदार वल्लभ भाई पटेल की यौम पैदाइश का मौका पर यो ध्याड़ो मनायो जाए। वाज़ेह है जे सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत की आज़ादी की जदोजहद में एक अहम शख्सियत था ते मुल्क का पहला नायब वज़ीर आज़म ते वज़ीर दाखिला भी था। कौमी यकजहती ध्याड़ो एकजुट होन ते मुल्क का लोकां में यकजहती का जज्बा ना फरोग देन में अहम किरदार अदा करे। अपनी गैर मामूली क्यादत ते कौमी यकजहती ना फरोग देन आला मशहूर सरदार वल्लभ भाई पटेल ना भारत का मर्द आहिन के तौर पर भी याद कियो जाए। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुजरात का एकता नगर केवड़िया में राष्ट्रीय एकता दिवस मनाने का मौका पर खिताब करता आपसी यकजहती कायम रखने की अहमियत पर जोर दितो और कौम की सालमियत के खिलाफ खला होने आला ना खबरदार भी कियो। उन्होंने कहा जे आइंदा पंजी साल में विकसित भारत बनाने वास्ते आपसी यकजहती बहुत ज़रूरी है और गुज़श्ता दस साल में सरकार ने यकजहती ना यकीनी बनाने वास्ते कई इकदाम चाया है। उनको कहना थो जे भारत आलमी रहनुमा बनन आलो है जेड़ो जे तारीख में सुनहरा हरफा में लिखो जाएगो। मुल्की इत्तिहाद में सरदार पटेल का किरदार बारे बोलता क्यों जे आइंदा दो साल में उनको एक सौ पंजाह जन्म ध्याड़ो मनायो जाएगो। वाज़ेह है जे अज सवेरे ही वज़ीर आज़म ने एकता नगर में यकजहती का मुजस्समा पर पुज गए उन्होंने खराज अकीदत पेश कियो। इसके बाद उन्होंने मौजूदा अवाम ना यकजहती को अहद भी करायो ते एकता दिवस परेड वो भी मायनो कियो। याद रहे जे इस साल मज़कूरा परेड में नौ रियासतां ते एक यूनियन टेरिटरी का कुल सोलह जत्था ने हिस्सो लियो, जिनमें N S G, B S F, C R P F ते स्कूली तलबा ने बक्ख बक्ख किस्म का फनी हुनर को मुजाहिरो कियो। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दिवाली का त्यौहार पर लोकां ना मुबारकबाद दी है। एक समाजी मीडिया पोस्ट में वज़ीर आज़म ने लोकां ना खुशहाली ते सेहतमंद रहन की नेक ख्वाहिशात दी। उन्होंने दुआ की कि भगवान श्री गणेश ते मां लक्ष्मी हर एक बार अपनो करम बनाई रखे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ते नायब सदर जगदीप धनखड़ ने अज पटेल चौक नवी दिल्ली में सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म ध्याड़ा का मौका पर उनका मुजस्समा पर फुल चाढ़ के उन्होंने खराज अकीदत पेश कियो। सदर जमहूरिया ने वो कहना थो कि सरदार पटेल एक अजीम शख्स ते सरकर्दा कौमसाज था। नायब सदर ने कहा कि सरदार पटेल को नजरियो एक मजबूत आपसी भाईचारा एकजुट होने की तरगीब दे थो। राष्ट्रीय एकता दिवस पर नायब सदर ने हर एक बार जोर दितो कि वे सरदार वल्लभ भाई पटेल का नजरिया ते इत्तिहाद ना बरकरार रखने को अहद करे। कौम आज मुल्क की साबिक वज़ीर आज़म अंजहानी इंदिरा गांधी ना इनकी बरसी पर याद कर रही है। इस सिलसिले में कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने पार्टी का दीगर सीनियर रहनुमा के हमरा शक्ति स्थल दिल्ली में पुज गए उन्होंने खराज अकीदत पेश कियो। इस मौका पर इंदिरा गांधी यादगार वर एक सकाफती प्रोग्राम को भी इनकाद कियो गयो। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी उन्होंने खराज अकीदत पेश कियो और सोशल मीडिया पोस्ट कर गए इजहार कियो। उन्होंने मुल्की इत्तेहाद तरक्की ते मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा कियो है।
इसके नाल ही गोजरी खबरां को यो समारोह मुक्यो।